हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ एक हेल्दी रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को पसंद आएगी तो please like, comment and subscribe करना ना भूलें। ये रेसिपी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। सुंदर सा और टेस्टी और हेल्दी सा रेसिपी। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप मैंने लिया सूजी, ये बारीक वाला सूजी लिया, कोई से भी सूजी ले सकते, बारीक वाला ज़्यादा अच्छा होता है। और फिर उसमें मैंने लिया दूध। देखिए ये दूध की दही नहीं है, फटा हुआ दूध मैंने लिया, दूध फट गया था, उसी दूध मैंने एक कप, जिस कप से मैंने सूजी लिया था उसी कप से मैंने दूध लिया। देखिए ये कच्चा दूध नहीं है, बॉयल वाला दूध है। और मैंने दूध को डाल दिया और उसको अच्छा से मिलाएंगे। देखिए मैंने मिला दिया। उसको हम साइड में रख देंगे ढक के 10 मिनट। मैंने लिया हरी मिर्च दो से तीन छोटा छोटा काट के, और गाजर लिया कुछ, और प्याज को भी छोटा छोटा काट दिया। देखिए, और मैंने दो मीडियम साइज बॉयल आलू लिया था और उसको मैंने अच्छा से मैश कर दिया और उसको साइड में रख देंगे। और ग्रीन मटर दो से तीन तीन चम्मच करीब लिया और ग्रीन मटर को मैंने दरदरा कोट दिया। देखिए दरदरा कोट कर रखा। इधर देखिए कढ़ाई भी गर्म हो गया। कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल डाला और तेल भी गर्म हो गया। अभी हम डालेंगे एक चम्मच मैंने जीरा डाला। उसके बाद मैंने दिया है थोड़ा एक पिंच हींग। हींग का फ्लेवर अच्छा लगता है इसलिए। और फिर उसके बाद मैंने दिया प्याज। प्याज को कुछ देर उसको भुनेंगे। देखिए ऐसे चलाइए स्पैचुला से। फिर उसके बाद देंगे ग्रीन चिली, मैंने जो काट कर रखा था वो ग्रीन चिली ऐड करेंगे। फिर कुछ सेकंड भुनेंगे। फिर उसके बाद मैंने ऐड किया गाजर। गाजर को भी कुछ सेकंड के लिए भुनेंगे। फिर ऐड करेंगे ग्रीन मटर, दरदरा कूट के मैंने रखा था वही ग्रीन मटर ऐड कर देंगे। मैंने ऐड कर दिया। फिर उसको भी ऐसे चलाएंगे कुछ सेकंड के लिए। अभी ऐड करेंगे बॉयल आलू। मैंने आलू ऐड कर दिया। देखिए मैश करके रखा था पहले से। और आलू को भी ऐसे कुछ देर उसको भुनेंगे। देखिए मैंने चला दिया इसे।
स्वाद अनुযাयी मैंने लिया नमक, देखिए नमक ऐड कर दिया। फिर उसके बाद लेंगे, देखिए मैंने एक चम्मच मैंने रेड चिल्ली पाउडर डाला और आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ऐड कर दिया और कुछ भी नहीं डाला, मसाला बस हल्दी पाउडर और चिल्ली पाउडर ही डाला। फिर उसके बाद मैंने लिया एक टमाटर काट के छोटा छोटा काट के मैंने उसमें ऐड कर दिया। ये देखिए, फिर उसके बाद अच्छा से मिलाएँगे। मैंने मिला दिया अच्छा से और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएगा कुछ सेकंड के बाद बस। और छोटा छोटा मैंने धनिया पत्ता काट के डाल दिया। देखिए पूरा बारीक काट के धनिया पत्ता ऐड कर दिया फ्लेवर के लिए। बहुत अच्छा लगता है, टेस्ट भी अच्छा देता है, इसलिए मैंने धनिया पत्ता डाल दिया। और लास्ट में जाएगी गरम मसाला। देखिए गरम मसाला मैंने ऐड कर दिया और उसको अच्छा से मिलाएंगे। मैंने मिला दिया। ये आलू मसाला बनके पूरा रेडी हो गया देखिए। और ठंडा होने के लिए उसको साइड में रख देंगे। गैस मैंने ऑफ कर दिया अभी और ये ठंडा होने के लिए रख देंगे। दस मिनट बाद देखिए ये पूरा रेडी हो गया। देखिए पूरा फूल गया अच्छा से। देखिए और जितना दूध डाला था ना पूरा गाढ़ा हो गया। और जो बचा है दूध ना उसमें ये देखिए आधा कप बचा है, उसको हम डालेंगे और इसे मिलाते जाइए इस तरह। मैंने देखिए लिया एक छोटा चम्मच से आधा चम्मच मैंने लिया बेकिंग पाउडर और उसमें मैंने थोड़ा हल्का पानी दिया और उसको मिलाएंगे अच्छा से। देखिए मैंने अच्छा से मिला दिया, धीरे धीरे मिलाइए। देखिए
फिर उसके बाद मैंने ऐड किया नमक स्वाद अनुযাयी और ऐसे मिलाइए अच्छा से।
उसके बाद मैंने लिया तीन कटोरी अलग अलग कटोरी। देखिए मेरा पास सेम कटोरी नहीं है, इसलिए मैंने अलग अलग कटोरी लिया। आपका पास सेम कटोरी है तो सेम कटोरी लिए, और नहीं तो आप कटोरी का जगह में आप इडली मेकर भी ले सकते हैं। देखिए मैंने इस तरह डाल दिया, एक एक चम्मच मैंने बैटर ऐड किया। फिर उसके बाद इधर मैंने कढ़ाई में पानी डाल के एक स्टैंड रख दिया और पानी भी पूरा बॉयल आ गया। और स्टैंड के ऊपर ऐसे एक एक कटोरी रखेंगे। देखिए मैंने कटोरी रख दिया, तीनों कटोरी आराम से आ गया मेरा, इसलिए मैंने तीनों कटोरी रख दिया। आपका पास छोटा छोटा कटोरी है तो छोटा छोटा कटोरी में बना सकते हैं, मेरा पास बड़ा बड़ा कटोरी है इसलिए मैंने बड़ा बड़ा कटोरी लिया। और इस तरह आलू मसाला को ऐसे गोल गोल बना के उस बीच में रखिए आराम से। फिर उसके बाद ऊपर से हम बैटर डालेंगे।
गैस का फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और ढक के उसको कुक करेंगे। 10 मिनट तक कुक करेंगे। 10 मिनट में हो जाएगा। मीडियम टू हाई रखिए। और ये देखिए मैंने सारा बैटर डाल के रेडी कर दिया और उसमें हम अभी लगाएँगे लीड। मैंने लगा दिया लीड। दस मिनट बाद हम चेक करेंगे। मैंने चेक किया, देखिए, और ये क्लीन आ रहा है पूरा, ये पूरा कुक हो हो गया। और उसको हम अभी ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद उसको हम निकालेंगे। मैंने गैस ऑफ़ कर दिया। ये देखिए, ये ठंडा हो गया, हल्का गर्म है, कोई बात नहीं, आ जाएगी। और एक चम्मच लिए देखिए, पीछे का साइड से घुमाइए चारों तरफ़ और देखिए पूरा आराम से निकल गया कटोरी से पूरा। ये कितना सुंदर से आ गया। इस तरह सारा ऐसे निकाल देंगे। देखिए दूसरा कटोरी से भी ऐसे निकाल आएगी। देखिए कितना सुंदर, देखिए पूरा आ गया। और ये देखिए पूरा तैयार हो गया। कितना सुंदर सॉफ्ट है, पूरा सॉफ्ट मुलायम है और खाने में बहुत टेस्टी है। सच में एक बार ज़रूर ट्राई करिए। देखिए आपका पास छोटा-छोटा कटोरी है तो बना सकते हैं और एक जैसा कटोरी है तो एक जैसे बनाइए। मेरा पास दो ही एक, एक जैसे कटोरी था, इसलिए मैंने अलग-अलग कटोरी लिया और मैंने एक चाकू लिया, चाकू से मैंने काट दिया। देखिए और अंदर कैसे है आपको दिखाएंगे। वाह, देखिए कितना सुंदर दिखाई दे रहा है और खाने में ये बहुत टेस्टी है। देखिए कितना सुंदर। और मैंने बोला था ना ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाएगी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगी। और टमाटो सॉस और कुछ चटनी का साथ भी ये खा सकते हैं। देखिए मैंने टमाटो सॉस लिया और ये गर्मा गर्म खाइए। और ये खाने में बहुत टेस्टी है, बच्चा से बूढ़ा सब खा सकते हैं इसको और सबको पसंद आएगी। एक बार ज़रूर बना।